दोस्तों नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल PK EDUCATOR में। दोस्तों यूनिवर्सिटी एग्जाम की फाइनल ईयर यूजी और पीजी की जो फाइनल परीक्षा है उसको लेकर यूजीसी गाइडलाइन और यूजीसी की जो गाइडलाइंस है उसको लेकर एचआरडी मंत्री यानी केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने क्या बात कही है इस बारे में यह वीडियो है। उनका ताज़ा बयान है केंद्रीय शिक्षा मंत्री का university final exam UG PG की फाइनल परीक्षा को लेकर। तो इस वीडियो में उसी बारे में हम डिटेल से बात करेंगे, तो आप वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा। और उससे पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की सारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। न्यूज़ है, एचआरडी मिनिस्टर ने फाइनल ईयर एग्जाम्स और यूजीसी गाइडलाइंस के बारे में बताया कि परीक्षा स्टूडेंट्स के हित में बहुत ज़रूरी है। एबीपी न्यूज़ के हवाले से खबर है दोस्तों। देखिए, मानव संसाधन विकास मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने आज मीडिया के सामने यूजी और पीजी की फाइनल ईयर की परीक्षाओं को लेकर कहा कि उनका इरादा छात्रों के भविष्य पर कोरोना का ठप्पा लगने से बचाना है। यह छात्रों के भविष्य का सवाल है। दरअसल आज एचआरडी मिनिस्टर यूजी और पीजी की फाइनल ईयर की परीक्षाओं को कराने के लेकर कुछ राज्यों को विरोध करने के मामले में जवाब दे रहे थे। इस पर उन्होंने बताया कि फाइनल ईयर की परीक्षाओं को कराने के मामले में यूजीसी ने एक समिति का गठन किया था। इस समिति में कई शिक्षाविद और एक्सपर्ट शामिल थे। इस समिति के दिए गए सुझावों के आधार पर इस समिति के दिए गए सुझावों के आधार पर ही यूजीसी ने इस संबंध में गाइडलाइन भी जारी किया गया था, जबकि लोगों के आग्रह पर यूजीसी ने दोबारा एक रिवाइज्ड गाइडलाइंस भी जारी किया है। मानव संसाधन मंत्री ने यह भी बताया कि देश के लगभग नब्बे फीसदी यूनिवर्सिटीज़ के विद्यार्थियों देश के लगभग नब्बे परसेंट यूनिवर्सिटीज़ के कुलपतियों ने इस पर अपनी सहमति प्रदान किया है। उन्होंने आगे कहा कि फाइनल ईयर की परीक्षा छात्रों के भविष्य के लिए ज़रूरी है, क्योंकि परीक्षा न कराने से भविष्य में जब कोई छात्र कहीं किसी नौकरी के लिए जाएगा तो लोग उसकी मार्कशीट देखकर यह कह सकते हैं कि यह छात्र तो कोरोना काल का है और यह बिना परीक्षा के ही पास होने वाला छात्र है। उनके अनुसार यह बात तो समझ में आती है कि कोरोना संकट को देखते हुए इन परीक्षाओं को टाल दिया जाए या कुछ समय के लिए और आगे बढ़ा दिया जाए, लेकिन इन परीक्षाओं को एकदम से रद्द करने का कोई कारण समझ में नहीं आता है। इसलिए फाइनल ईयर की परीक्षाएं हर हाल में आयोजित कराई जाएंगी। तो उधर दोस्तों, इसकी पहली वीडियो में हमने आपको बताया था कि बम्बई हाई कोर्ट में चुनौती दी गई है यूजीसी की गाइडलाइंस को, फाइनल परीक्षा रद्द करने की मांग की गई है उसमें। और इधर जो केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं देश के रमेश पोखरियाल निशंक, उन्होंने स्पष्ट कहा है कि ये छात्रों के हित में है और फाइनल परीक्षाएं हर हाल में आयोजित कराई जाएंगी, ऐसा उनका ताज़ा बयान है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।